तो आप सभी के रिक्वेस्ट पर ये वीडियो आज हम लेकर आए हैं, पोछा लगाने के क्या नियम हैं। मुख्य दरवाजे पर बहुत सारे लोग कुछ गलतियाँ करते हैं जो कि हमें नहीं करनी होती है और हमें किन कपड़ों से पोछा लगाना चाहिए। जैसे बहुत सारे छोटे बच्चों के कपड़े से पोछे लगाते हैं, ये बिल्कुल गलत है। आपके संतान की उन्नति रुक जाती है, ऐसा हरगिज भी आपको नहीं करना है। और वहीं पर हर दिन नमक का पोछा हमें नहीं लगाना चाहिए, ये भी हमारे लिए अशुभता का कारक होता है। नमक का पोछा लगाने के लिए हफ़्ते में एक दिन बताया गया है। साथ ही दोस्तों, पोछा लगाने का एक निश्चित समय होता है। अब आपके घर के लोग सोए हैं, आप सुबह सवेरे जल्दी उठ के अपने घर के कार्यों को निपटाकर नित्य कार्य करके आप स्नान ध्यान करके पूजा पाठ कर रहे हो। अब ऐसे में आपका पूजा हो गया, फिर बहुत सारे लोग कहते हैं पूजा के बाद हमें पोछा नहीं लगाना चाहिए, घर की सफ़ाई नहीं करनी चाहिए। यहाँ तक कि बहुत सारी बहनें गुरुवार के दिन झाड़ू पोछा ही नहीं करती हैं, कहती हैं हम गुरुवार का व्रत करते हैं तो हम झाड़ू पोछा नहीं करते हैं, क्योंकि इस दिन ना बाल धोते हैं, ना नाखून काटते हैं और ना ही कपड़ा धोते हैं, ना ही हम झाड़ू पोछा करते हैं। वो कोई भी काम नहीं करती हैं। तो क्या ये सही है या गलत? पोछा लगाने के क्या नियम हैं, कैसे हमें पोछा लगाना चाहिए और हमें क्या-क्या चीज़ें अपने पोछे में डालनी चाहिए जिससे कि हमारे घर में भी सुख समृद्धि रहे, नकारात्मकता दूर हटे और माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, और क्या गलतियां आपको भूल कर भी नहीं करनी है। तो चलिए देर ना करते अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, पोछा या साफ सफाई या झाड़ू सबके घर में लगाया जाता है। ऑफिस हो, फैक्ट्री हो, हॉस्पिटल हो, दुकान है, मकान है, हर जगह साफ सफाई करना, सुबह उठते ही साफ सफाई करते हैं, लेकिन तरीके से हम करते हैं तो उसका लाभ भी हमको मिलता है। साफ सफाई करने से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है, हमारा स्वास्थ्य अच्छा होता है, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। तो देखिए, पोछा लगाने का समय क्या है, ज़्यादातर बहनों ने ये पूछा था। तो देखिए, पोछा लगाने का सुबह समय कि सुबह सूर्योदय के साथ ही हम उठें या पहले भी आप उठ सकते हैं। आप उठते ही पहले झाड़ू लगाएं, पूरे घर की साफ सफाई करें, मुख्य दरवाजे को धोएं, स्नान करें, पूजा पाठ करें, भोग बनाएं, अपने बच्चों को खिलाएं, इस तरह के ये सारे नियम हैं। लेकिन देखिए, समय के अनुसार हम स्थितियां परिस्थितियों में फेरबदल कर भी सकते हैं। ऐसा नहीं कि सुबह ही उठते ही आपको, अब कोई नाइट ड्यूटी करके आया है, कोई बच्चे का एग्जामिनेशन है, वो पढ़ रहा था, अभी हल्का सुबह उसको नींद आई है तो आप उसको डिस्टर्ब कर देंगे। आपके ऑफिस जाने का समय हो गया है तो आप कैसे करेंगे? इस तरह की बहुत सारी परेशानियां आ जाती हैं। तो ऐसे में आपको करना क्या है, सुबह उठते ही आप अपने रसोई घर में झाड़ू लगा लीजिए, ठीक है, क्योंकि रसोई घर का जो प्लेटफॉर्म वगैरह होता है हम लोग रात साफ कर लेते हैं, कुकटॉप जो होता है वो भी साफ कर लेते हैं, लेकिन नीचे जमीन की सफाई आप सुबह सवेरे उठते ही झाड़ू लगा लीजिए। अगर आपका बड़ा किचन है तो आप पोछा भी लगा सकते हैं।
वाइप कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। इस तरह से फिर आप स्नान ध्यान करके आप अपने पूजा मंदिर की सफ़ाई करें, क्योंकि पूजा मंदिर में बिना स्नान किए हम नहीं जाते हैं, है ना? पूजा मंदिर में बिना स्नान किए आप सफ़ाई करने के लिए भी नहीं जा सकते हो। इसलिए संध्या के समय ही भगवान के ऊपर चढ़े हुए पुष्प, उनके पूजा के बर्तन आदि आदि तैयारी हमारी रात्रि को ही हो जाती है। तो ये तो पहली महत्वपूर्ण जानकारी थी। उसके बाद आपकी हेल्पर आती, कोई भी कहीं से भी पोछा झाड़ू करे, एक डेढ़ बजे तक आराम से आप कर सकते हो। गोधूली बेला में हमें झाड़ू पोछा नहीं करना होता है, जब सूर्य अस्त होने लगता है तो। ठीक है तो आप गोधूली बेला में कदापि कभी भी झाड़ू पोछा ना करें। उसका करने का रीजन भी ये होता है कि देखिए, पहले के जैसे मैंने आपको आ, मतलब ये जो पुस्तकों में लिखा रहता है, हमारे ऋषि मुनि ये सारी बातें बता के गए हैं, तो उसी तरह से आपको समझना है कि जब ये पुस्तकें लिखी गई थी तो उस समय इतना इलेक्ट्रिसिटी नहीं था, इतना सुविधाएँ नहीं थी, सूर्यास्त के बाद कुछ दिखाई नहीं देता था और अंधेरे में यदि झाड़ू वगैरह आप लगा रहे हैं और आपकी कोई कीमती वस्तु गिर गई है तो वो तो बाहर चली जाएगी, तो लक्ष्मी का हानि होगा। तो ये भी आप मान के चलिए। तो आप गोधूली बेला में झाड़ू पोछा ना करें। रात्रि को सोते समय, जैसे बहुत सारी बहनों का प्रश्न आया था कि मैम हमारा एक कमरा है, हम उसी में खाते पीते हैं और फिर रात को झाड़ू लगा के पोछा लगा के हम बिछाकर सोते हैं, तो क्या करें, नहीं करना चाहिए? तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, कूड़ा वगैरह बाहर ना फेंकें, ये ध्यान रखें। अब गलतियाँ कहाँ करते हैं? गुरुवार के दिन झाड़ू पोछा कुछ सफाई ही नहीं करते और आप व्रत कर रहे हैं, ये गलत है। गुरुवार के दिन हमें हेयर वॉश नहीं करना है। गुरुवार के दिन हमें धोबी के घर आयरन के लिए और धुलने के लिए कपड़े नहीं देने हैं, सेविंग नहीं कराना, नाखून नहीं कट करना है, ये सारी की काम नहीं करेंगे। लेकिन साफ सफाई तो हमें करनी ही है। पूरे घर में झाड़ू लगाएँगे, धुलाई करेंगे, हम पोछा लगाएँगे और उसके बाद स्नान ध्यान करके हम पूजा करेंगे। ऐसा नहीं है कि बिना साफ सफाई किए हम पूजा कर सकते हैं, ये गलत है। और कभी भी बिना झाड़ू लगाए पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। झाड़ू के बाद ही पोछा लगाए, चाहे आप कपड़े से ही सूखी झाड़ू लगा के उसके बाद पोछा मारे। ये एक नियम भी है, इससे माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है अगर आप बिना झाड़ू के पोछा ही डायरेक्ट लगा देते हैं धूल गंदगी पर, है ना। तो ये भी आपको नहीं करना है। और रही बात कि आपको पोछा नहीं लगाते हैं गुरुवार को, ये तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे ऋषि मुनि ने जब ये पुस्तक लिखी थी तो इतना मार्बल, इतना टाइल्स वाला घर नहीं हुआ करता था। तब मिट्टी, धूल मिट्टी वाले घर हमारे कच्चे मकान हुआ करते थे और जिसमें हर तीसरे दिन गोबर, गाय के गोबर से हम लोग अपने घर की लिपाई पुताई करते थे, जिससे धूल मिट्टी उड़े ना, चिपकी रहे और हमारे बच्चे, हमारे बड़े बुजुर्ग, भोजन आदि सब उसी धूल मिट्टी में बनाया जाता था। सब नीचे बैठकर, कोई काउंटर नहीं होता था, कुछ भी नहीं रहता था। तो सकारात्मक ऊर्जा भी आती थी गाय के गो, गोबर का जो इस्तेमाल हम करते थे। तो इसीलिए वो शुभ दिनों में किया जाता था। रविवार को, मंगलवार को, गुरुवार को इन दिनों में हम गाय के गोबर से वो साफ नहीं करते थे। तो आप इस बात को मान के चलिए और गुरुवार के दिन आप जरूर झाड़ू पोछा करें। हाँ, अगर आप उस दिन अपने पोछे वाले पानी में कुछ अलग से चीजें, जैसे कि नमक का पोछा हम बात करें कि लगाने की बात कही गई है, नमक का पोछा लगाने से हमारे घर में सुख समृद्धि आती है, लेकिन हर दिन नहीं। जैसे मैंने आपको बताया कि गोबर से अपने घर की सफाई जो हम करते थे सकारात्मक ऊर्जा के लिए, तो उसी तरह से नमक डाल के लगाने की बात कही गई है। तो हफ्ते में सिर्फ एक दिन, शनिवार के दिन, क्योंकि मंगलवार को भी नमक का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, रविवार को भी नहीं करेंगे, गुरुवार को भी नहीं करेंगे, है ना। तो आप सिर्फ शनिवार के दिन नमक का पोछा लगाएं, ये आपके लिए शुभ होगा। नमक में सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। जो सेंधा नमक व्रत में खाते हैं, जिसे कि समुद्री नमक भी कहा जाता है, वो आप डाल सकते हैं शनिवार के दिन, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब आइए जानते हैं कि हम अपने जो बच्चों के पोछा, जैसे कि छोटे बच्चे हैं, अभी उनका लाइफ का कोई सेटलमेंट नहीं है, उनकी अभी पढ़ाई अधूरी है, अभी उनको जॉब करना है, अभी उनकी पूरा जीवन उनका बाकी है, ऐसे लोगों के कपड़े हम पोछा के लिए नहीं इस्तेमाल करेंगे। आजकल मार्केट में तो बहुत सारे कपड़े आ गए हैं पोछा के लिए, तो बहुत सारे लोग खरीदते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी खरीदते हैं। तो जो लोग नहीं खरीदते हैं उनके लिए ये जानकारी है कि अपने बढ़ते हुए बच्चों के कपड़ों से पोछा आप कभी ना बनाएं। पूरे घर की नकारात्मकता, पूरे घर की गंदगी, जूते चप्पल पहन के आप पूरे घर में घूम रहे हैं, गिरा रहे हैं, उससे आप ना साफ करें। इससे आपके बच्चे की उन्नति की में बाधा बनता है, इससे आपके बच्चे की उन्नति रुक जाती है, है ना। तो आप ये कार्य आप ना करें। आप पोछा कपड़े का घर पे बनाना चाहते हैं, बिल्कुल बनाएं। आप बेडशीट ले लीजिए, आप पिलो कवर ले लीजिए, आप कर्टन्स ले लीजिए, आप सोफा कवर ले लीजिए, जो सार्वजनिक इस्तेमाल करने वाली चीजें हैं उसका इस्तेमाल हम पोछे में करते हैं। या फिर आपके घर के कोई बड़े बुजुर्ग हैं, उनका कपड़ा आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी जी चुकी है, उन्हें अब आराम से घर में रहना है, तो इसलिए उनके कपड़े लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो आप इस बात को समझें और अपने बच्चों के कपड़े पोछे में इस्तेमाल ना करें, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया। अब ज्यादातर गलती और क्या बहनें करती हैं, जो पोछा का पानी होता है आप करती हैं या आपकी हेल्पर करती है, ये आप ध्यान में रखें। पोछे का जो पानी होता है वो पूरे घर का पोछा ओछा लगा के और मुख्य दरवाजे पर ही डाल देती हैं।
कि यहीं पे हट जाएगा, इससे थोड़ा साफ भी हो जाएगा। कभी भी ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि पूरे घर का जो पोछा लगा के हम पानी निचोड़ निचोड़ कर लगाते हैं और फिर उसमें डिप करके फिर लगाते हैं और उसी को मुख्य दरवाजे पर, तो इससे गंदगी तो आपके दरवाजे पे ही रह गई है ना, गंदा पानी आपने डाल दिया, ये गलत है। आप अपने मुख्य द्वार को धोएं, चमकाएं, सब करें, लेकिन पोछे का गंदा पानी मुख्य दरवाजे पे ना डालें, उसे नाली में या अन्य कहीं आप डाल सकते हैं। आप अपने घर में झाड़ू पोछा एक डेढ़ बजे तक दोपहर तक आप लगा सकते हैं, कोई परेशानी नहीं, लेकिन उससे पहले आप अपने रसोई घर में एक बार झाड़ू लगा के शगुन कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि देखिए स्थितियां परिस्थितियां बहुत बदल गई हैं, तो आप उस हिसाब से अपने आप को मैनेज करके छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखकर आप अपने घर में साफ सफाई करें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने परिवार की उन्नति का ध्यान रखें और माता लक्ष्मी की प्रसन्नता का भी हमें ध्यान रखना होता है। तो इस तरह से आप गुरुवार के दिन, शनिवार के दिन या फिर अन्य दिनों में इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हुए अपने घर में साफ सफाई करें और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और आने वाले वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखें। जय माता दी।